हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज से हम एक सिरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं इसके अंदर जितने भी प्रीवेस यहर के कोशन है उसको आज आज से हम एक्स्मिनेशन के साथ डिसकस करेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक करेंगे हर यूनिट से उठाएंगे तो आज हम करते हैं स्टेटिक्स के कोशन तो फसली कोशन आता है कि फोर ए वैरी लार्ज पोपुलेशन धी रेश्यो बिट्विन स्टेंडर्ड एरर मीन और स्टेंडर्ड डैवेशन है एट इस तू फोर्टी तो इसने पूछा है स्टेंडर्ड एरर का फोर्मुला क्या होता है स्टेंडर्ड एरर का फोर्मुला होता है स्टेंडर्ड डैवेशन अप़ोण रूड एन यहां पर आपको स्टेंडर्ड एरर चीवन है przedsiębior कितना दे रखा है एट और standard deviation कितना दे रखा है 40 इसने पूछा है n की value अब आपका root n कितना आजाएगा 40 upon 8 कितना आजाएगा 5 और n की value क्या हो जाएगी n की value हो जाएगी 25 root है न तो root हटने के बाद इसकी value कितनी हो जाएगी n is equal to कितना हो जाएगा 25 है देखते हैं इसके option तो इसका answer क्या हो जाएगा 25 है तो आपको formula जरूर याद रखना है कि क्या formula होगा इसका तो याद रखना standard error का जो formula होता है वो क्या होता है standard deviation upon root इससे यह question है वो easily solve हो जाएगा इसके बाद next question है the arithmetic mean of 10 item is 50 if each item is increased by 5 then new arithmetic mean would be क्या होगा इसने पूछे है जो 10 item है उनका arithmetic mean है वो 50 है अगर हर item को 5 से increase कर देते हैं तो new arithmetic mean क्या होगा तो हमने arithmetic mean की property पढ़ते हैं उस property के अंदर यह पढ़ते हैं कि अगर मालो हम जितने item से increase करेंगे न arithmetic mean उतना ही भढ़ जाएगा अब इसने कितने से बोला है 5 से तो पहले कितना था 50 अब कितना हो जाएगा 55 अगर मालो इसने पूछा होता 7 से तो कितना हो जाता अंसर 57 मतलब उतना ही impact पढ़ देगा जितना आप increase कर रहे हूं ठीक है यह arithmetic mean के एक property होते है तो इसका अंसर कितना हो जाएगा 55 है यह question भी आपका June 2019 के exam के अंदर आया हुआ है next question पूछ रखा है which of the following are considered non-parametric test है इन में से कौन से non-parametric test है तो आपने देखा होगा जो मन वाइट ने U test है यह भी non-parametric test है crucial values test है यह भी non-parametric test है chi-square test है यह भी non-parametric test है लेकिन F test और T test यह क्या है parametric test है ठीक है तो इसका अंसर क्या हो जाएगा A, B और E तो देखते है कौन से option में है यह हमारा इस वाले option में है तो इसका अंसर क्या हो जाएगा A next question है if two regression coefficient are minus 0.8 and minus 0.2 then value of coefficient of correlation तो उसकी क्या value होगी तो coefficient of correlation का जो formula होता है वो होता है root bxy into root byx यह इसका formula होता है अब देखो bxy कितना है minus का 0.8 है into minus का 0.2 है कितना हो जाएगा यहाँ पर जो अंसर हा जाएगा यहाँ जाएगा 0.16 लेकिन यह minus का ही रहेगा ठीक है और इसका गर हम इसका जो root है वो open करेंगे तो इसका जो अंसर आएगा वो आएगा minus का 40 0.40 अंसर है अब इसमें आपने सोचा कि minus minus तो plus हो जाएगा लेकिन regression के case में ऐसा नहीं होता है ठीक है regression के case के अंदर ऐसा नहीं होता है क्योंकि regression की एक property होती है कि sign of regression coefficient must have same या तो दोनों आइदर positive होंगे या दोनों आइदर negative होंगे तो इसको हम minus minus plus नहीं कर सकते हैं इसलिए इसका answer क्या हो जाएगा minus का 0.40 ठीक है यह वाला formula put कर देंगे bxy into byx और क्या आजाएगा minus का 0.8 into 0.2 यहाँ पर फिर आजाएगा 0.60 minus का और फिर यह आजाएगा minus का 0.40 minus क्यों आया minus minus plus क्यों नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पर याद रखना जो regression coefficient होता है उनके sign सेम रहते हैं या तो दोनो positive होंगे या दोनो negative होंगे ठीक है इसके कारण यहाँ पर क्या आएगा answer क्या आएगा minus का 0.14 उसके बाद आता है एक graph of cumulative frequency distribution इसको हम बोलते हैं o give ठीक है cumulative frequency distribution जो cumulative frequency से जो हम दिखाते हैं graph है उसको हम क्या बोलते हैं o give कर भी बोला जाते है इसको o give कर भी हम बोलते हैं ठीक है तो इसका answer क्या हो जाएगा C next होता है the scale of measurement which has no order, distance, unique origin unique origin is known as one of the following मतलब जिसका ना तो कोई order है ना कोई distance है ना कोई unique origin है तो उसको हम क्या बोलेंगे तो उसको हम क्या बोलते हैं nominal scale है ठीक है आपको पता है ratio scale के अंदर क्या होता है ratio scale के अंदर तो सारी characteristics होती है interval scale जैसे कि हम temperature बगएरा जो temperature बगएरा measure करते है ordinal scale जैसे कि आप ordinal form के अंदर या उसको क्रमानुसार आप जब कुछ items है उनको measure करते हो ठीक है तो अब यह कहना ना तो उसका order है ना distance है ना origin है तो क्या होगा simple scale हो जाएगा simple scale कौन सा होता है nominal scale होता है जो सिर्फ क्या होता है जो भी items होता है उसकी जो features से उसकी characteristics को बताता है ठीक है तो scale का नाम क्या हो जाएगा nominal scale next question हाता है कि which of the following is not a logical structure इसमें से कौन सा logical structure नहीं है ठीक है तो इसमें से कौन सा logical structure नहीं है chain है वो logical structure नहीं है next question आ गया if two regression coefficient are 0.8 and 0.2 तो what is the value of coefficient of correlation देखना question भी है लेकिन answer इसका differ आएगा क्यों यहाँ पर minus का निशान नहीं है अब देखो regression coefficient है यह दोनों plus के अंदर है तो answer भी किसमें आना चाहिए plus में आना चाहिए तो यानि आपके जो minus वाले option है वो तो वैसे ही neglect होगे ठीक है क्योंकि हमने regression coefficient की property बढ़ रखी है कि जो regression coefficient है उनके क्या होगे sign सेम होगे या तो दोनों positive होगे या दोनों negative होगे ऐसा नहीं हो सकता कि एक positive हो और एक negative हो ठीक है तो यहाँ पर क्या है दोनों positive है तो answer भी किसमें आएगा positive में तो यहाँ पर जो minus वाले है यह तो answer है वैसे ही neglect होगे अब आपने देखो यह question solve किया था bxy into byx है तो 0.8 into 0.2 ठीक है यहाँ है था आपका 0.16 और इसको आपने solve किया था कितना आ गया 40 तो answer क्या हो जाएगा 0.40 उसके बाद next question आता है the process of arranging data in new order यानि जब हम data को new order के अंदर range करते है उसको क्या बोलते है उसको हम बोलते है manipulation of data क्या बोलते है manipulation of data तो आज की यह थे हमारे 10 questions अगर आपको वीडियो अच्छी लगे है तो like, share और subscribe है वो जरूर करना thank you इसके बाद जो next question discuss करेंगे वो हम अगले वीडियो में करेंगे और subscribe जरूर कर लेना ताकि आपको notification मिल जाए जब जो next question करा हूँ जब okay, thank you